अगत है तो कोचिंग सिटी कोटा में जल प्रलय आया हुआ है रेकॉर्ड बरसात के बाद हड़ोती अंचल में नदी नालों से लेकर बड़े बांध तक ओर्फ्लो हो चुके हैं और बड़े बांधों के गेट खुलने से अचानक नदिया किनारे तोड़ कर पस्तियों का रु पोट देखिए है कि अगया है कि अगया है कि अगया इदर नेरू को लोनी बिजिराज को लोनी कच्छी वस्ति में अच्छा आजो गावडी वावडी सब जगए नए पानी आ रहा है ये आफ़त तो आनी ही थी जब रिकॉर्ट 1350 मिलिमीटर बरसाप ने कोटा में कई सालों के रिकॉर्ट थोड़ दिये हैं हाडोती अपने जिन विशालकाय बांधों पर इखलाता है उन में से करीब करीब सभी इस बारिश के पानी के आगे पस्त हो गए हैं गांधी सागर से लेकर कोटा बैराश तक इस सीरीज के सारे प्रमुक बांधों के सभी गेट अब खोलने पड़े हैं और इसके बाद कोटा शहर में हालाद बाढ़ के बन गए हैं लेकिन बांधों के स्तिती पर गोर कने तो देश के सबसे बड़े जलाशे माने जाने वाले गांधी सागर बांध के सभी 19 गेट अगर 13 साल के बाद खोले गए हैं तो फिर बाकी बांधों की क्या बिसाथ है फर्स्ट इंडिया टीम की ताजा जानकारी के मताबिक मध्य प्रदेश से लेकर हाडोती तक इस अंचल के बड़े बांधों का ताजा हाल कुछ इस तरह है गांधी सागर बांध के 19 गेटों में से 19 गेट खोल कर 5 लाग क्यूसेक पानी की निकासी की गई इस तरह जवाहर सागर बांध के सभी 12 गेट खोल कर पानी निकाला गया कोटा बैराज के 19 में से 19 गेट खोल कर 6 लाग क्यूसेक पानी की निकासी की जा रही है कोटा वेरात से भारी जल निकासी के चलते कोटा शहर की गावडी, हरिजन बस्ती, नयापुरा, कुनहारी, बालीता, भीन गंज मंडी, पापू बस्ती समेथ करीब एक दरजन बस्तियां पानी में समा गई हैं निचली बस्तियों के कुछ लोगों ने मुनादी के बावजूद घर नहीं छोड़े तो पानी मौत बनकर घरों में घुज गया और आखिरकार नगर निगम को ऐसे कई इलाकों में रेस्क्यू उपरेशन चलाना पड़ा सहर का एरिया है और साथ में उपखंड इटावा और दिगोद उसके एरिये में भी कुछ जिगे पानी उपर चड़ा है और इससे कुछ लोग प्रभावित हुए हैं परशासन ने इसके लिए सभी व्यवस्ते करी है आमनागरिकों की जानकार्य के लिए मुरादी करवाई है सहे ऊसे इस खोले हैं चिकित्सा की भोजन की दूद की दूसरी व्यवस्ते करी है और हमारी टीम्स हैं वो लगातार विजिट कर रही है और जहां-जहां में रेस्क्यू की ज़रूत है वहां नाव के जरीए गरीब लोगों के वस्त्रों और उनके खाने की वस्ताओं में जुटे हुए है तो यूँ करके सारा जो एक तरीके से इन लोगों का सहुख के लिए हमें करना चाहिए बरहाल कोटा में इन हालात के बीच प्रशासन हाई अलर्ट पर है और सवाई माधुपूर, धौलपूर और करोली जिला प्रशासनों को हाई अलर्ट पर रखा गया है क्योंकि गांधी सागर से लेकर कोटा बेराज तक का ये सारा पानी चंबल का जलस्तर बढ़ाने वाला है और एक दो दिनों में इन हालात से राहत मिलने की कोई उमीद नजर नहीं आ रही सहयोगी सचिन ओजा के साथ भवर S. चारण, First India News कोटा